ये तो हम सभी जानते हैं कि जब भी कोई बड़ा इवेंट आता है तो हैकर्स एक्टिव हो जाते हैं। अब आईपीएल को लेकर एक बड़ा स्कैम सामने आया है। एक महिला ने फेसबुक के जरिए आईपीएल की टिकट खरीदने की कोशिश की और छियासी हजार रुपए गंवा दिए। ये मामला बेंगलुरु का है। ऑनलाइन स्कैम के बारे में लोगों को कई बार सतर्क किया जाता है, लेकिन फिर भी लालच भारी पड़ ही जाता है। चलिए जानते हैं कि महिला के साथ आखिर हुआ क्या था। एक रिपोर्ट के अनुसार बेंगलुरु में रहने वाली महिला Royal Challengers Kolkata Knight Riders का मैच देखना चाहती थी। उसने ऑनलाइन टिकट चेक किया और उसे एक फेसबुक पेज मिला जिसका नाम था आईपीएल क्रिकेट टिकट, जो आईपीएल की टिकट बेच रहा था। महिला ने उस पेज पर दिए नंबर पर कॉल किया। एक व्यक्ति ने कॉल उठाया और कहा कि वो आईपीएल की टिकट बेचते हैं। फिर महिला ने कहा कि उसे 20 टिकट चाहिए। व्यक्ति ने कहा कि अगर वो अभी पेमेंट कर दे तो उसके टिकट रिजर्व कर दिए जाएंगे। व्यक्ति ने महिला से आठ हजार रुपए का एडवांस पेमेंट मांगा और उसने विश्वास कर पैसे ट्रांसफर कर दिए। इसके बाद व्यक्ति ने ग्यारह हजार रुपए और मांगे। महिला ने वो पैसे भी ट्रांसफर कर दिए। फिर आठ हजार एक सौ सत्तर रुपए मांगे। महिला ने वो भी दे दिए। इसके बाद चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए और इक्कीस हजार रुपए मांगे। महिला ने वो भी दे दिए। उसे यह महसूस ही नहीं हुआ कि उसे कौन किया जा रहा है। इसके बाद महिला ने टिकट मांगे और कहा कि या तो उसे टिकट दिए जाएं या फिर रिफंड दिया जाए। स्कैमर ने कहा कि कुछ टेक्निकल इशू है, वो पैसे दे देगा अगर महिला उसे और पैसे ट्रांसफर करेगी। महिला से सोलह हजार रुपए और मांगे गए। इस बार महिला ने पैसे देने से मना कर दिया। इसके बाद महिला को यह एहसास हुआ कि उसके साथ स्कैम हुआ है। फिर महिला ने स्कैमर को धमकी दी कि अगर उसने पैसे नहीं लौटाए तो वो पुलिस से कंप्लेंट कर देगी। तो स्कैमर ने कहा कि उसे जो करना है वो करे। महिला ने अगले दिन पुलिस कंप्लेंट की और Indian Penal Code के तहत दो मामले दर्ज किए गए। इस मामले की अभी जांच चल रही है। इस तरह के फ्रॉड से बचने के लिए सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि कभी भी बिना सोचे समझे किसी को पैसे ट्रांसफर न करें। अगर आपको किसी मैच की कोई टिकट खरीदनी है तो आपको किसी आधिकारिक सोर्स से ही खरीदनी चाहिए। बता दें कि हर टीम की अपनी आधिकारिक वेबसाइट होती है, जहां जाकर आप टिकट खरीद सकते हैं। ऑनलाइन का कोई भी काम हो, आपको सतर्कता दिखानी बेहद ही जरूरी है।